नमस्कार, ट्रेंट फ्रीक में आपका स्वागत है खास बात तो यह है कि लॉक अप जीतने के बाद उनकी किस्मत ही चमक गई है क्योंकि कंगना रनाउट के शो के बाद मुनवर फारुकी को लगतार कई रियालिटी शो के आफर मिले है जहां मुनवर को पहले खत्रों की खिलाडी 12 के लिए कंफर्म किया गया था तो वहीं अब उन्हें Big Boss OTT 2 के लिए भी अपरोच किया गया है जहां बिल्कुल सही सुना आपने Big Boss OTT 2 ताजा ख़बर के मताबित मुनवर फारुकी को करन जोहर के शो Big Boss OTT 2 के लिए अपरोच किया गया है हाला कि इस मामले पर अभी तक आधिकारिक तोर से कुछ नहीं कहा गया है यहां तक कि खुद मुनवर फारुकी ने भी अभी तक Big Boss OTT 2 को ले कर कुछ नहीं कहा है बता दे कि लॉक अप जितने के बाद मुनवर फारुकी ने रोहिट शेटी के अपकमिंग शो खत्रों के खिलाडी 12 पर भी चुपी अभी तक साधी हुई है और उन्होंने चुपी तोड़ी है मुनवर फारुकी ने खत्रों के खिलाडी 12 पर बयान देते हुए कहा कि पता नहीं टीम ने बाहर क्या खुचडी पकाई है मुझे वाकई में इस बारे में कुछ भी पता नहीं मुझे लगता है आप लोगों को मुझसे पहले ही पता चल जाएगा मुनवर फारुकी के इस बयान से लोगों को असमंजस में डाल दिया कि वो खत्रों के खिलाडी 12 में आ रहे हैं या नहीं बता दे कि मुनवर फारुकी कंगना रनाग का शो लोक अप जीतने के बाद मिस्ट्री गर्ल नाजिला को लेकर चर्चा में आ गए है मुनवर ने मिस्ट्री गर्ल के साथ अपनी एक फोटो गी शेर की जिसमें दोनों के साथ में रोमांटिक अंदाज में नजर आ रहे हैं अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक सब्सक्राइब और शेर करना ना भूले और साथ ही बेल आइकन दबा दे जिससे आपको हमारे आने वाले और वीडियो के भी अपडेट मिलती रहेगी धन्यवाद